हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोग का डेटा एनालिसिस वीडियो में। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं कल की डेटा एनालिसिस और जानते हैं कि कल के लिए बाजार में जो है कैसे जो है यहाँ पे व्यू निकल के आ रहे हैं, डेटा कैसे आए हैं बड़े ट्रेडर के, क्लाइंट के, ताकि हमें एक अच्छा जो है व्यू निकालने में हेल्प मिल सके। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पे शुरू करेंगे समरी को रीड करना। तो यहाँ पे हम क्लाइंट की पोजिशन देख रहे हैं, इन्होंने इंडेक्स फ्यूचर पे जो है आज भी लॉन्ग क्वांटिटी जो है इंक्रीज की है, इंडेक्स कॉल पे भी लॉन्ग किया, पुट पे सेलिंग है छोटी सी, स्टॉक फ्यूचर पे शॉर्ट है। एफ आई की बात करेंगे तो इंडेक्स फ्यूचर पे तो शॉर्ट कवरिंग की है यहाँ पे, कॉल पे जो है शॉर्ट है, पुट पे भी सेलिंग है, स्टॉक फ्यूचर पे लॉन्ग है। प्रो की बात करते हैं, इंडेक्स फ्यूचर पे शॉर्ट, कॉल पे लॉन्ग, पुट पे लॉन्ग और स्टॉक फ्यूचर पे शॉर्ट है। कॉल पे भी उन्होंने सेलिंग की है। डीआई की बात करेंगे तो इंडेक्स फ्यूचर पे लॉन्ग है, कॉल पे कुछ नहीं, पुट पे शॉर्ट और स्टॉक फ्यूचर पे शॉर्ट है। तो फिक्सअप पोजीशन तो नहीं है, कह सकते हैं कि डेटा जो है थोड़े से ट्रेंडिंग की तरफ जो है इशारा कर रहे हैं। अब आइए हम उस डेटा पे चलते हैं जहां से हमें एग्जैक्ट क्लू मिलता है कि किसके पास कितना पोजीशन लॉन्ग एंड शॉर्ट जो है होल्ड है। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे यहाँ पे इंडेक्स फ्यूचर के डेटा को रीड करना। तो यहाँ पे क्लाइंट के पास सब 76,000 लॉन्ग हो गया, डीआई के पास 26,000 शॉर्ट सेल, FII के जो शॉर्ट है धीरे धीरे डिक्रीज हो रहे हैं। अब इनके पास 29,000 शॉर्ट सेल हो गया, प्रो के पास 20,000 का शॉर्ट है। प्रो ने काफी अच्छी क्वांटिटी आज इंक्रीज की है, ऑलमोस्ट 5 टाइम जो है यहाँ पे पोजीशन बढ़ाई है शॉर्ट में। कॉल की बात करेंगे तो क्लाइंट के पास 152 लॉन्ग है यहाँ पे, FII के पास 37,000 अब शॉर्ट सेल हो गया और प्रो के पास 114 शॉर्ट हो गया। प्रो ने भी शॉर्टिंग की क्वांटिटी जो है डबल की है कॉल पे और FII के पास जो कॉल थे उसको निकाल के फ्रेश में 37,000 शॉर्ट क्रिएट कर दिए। पुट की बात करते हैं तो क्लाइंट के पास 453 जो है शॉर्ट सेल है, डीआई के पास 41,000 लॉन्ग, FII के पास 146 जो है लॉन्ग है पुट, प्रो के पास 265 लॉन्ग है। इन दोनों ने पुटेज जो है बढ़ाई हुई है। स्टॉक फीचर की बात करेंगे तो क्लाइंट के पास 16 लाख जो है लॉन्ग है, डीआई के पास 21 लाख शॉर्ट सेल, FII के पास 148 जो है लॉन्ग है, प्रो के पास 294 जो है लॉन्ग है। तो डेटा में काफ़ी कुछ निकल के आया है, इस डेटा को रीड करना बहुत ही जरूरी है। तो हम इस डेटा को जो है रीड करते हैं, इसको डिकोड करते हैं और जानते हैं कि एम टू एम बेसिस पे किसके पास कितना लॉन्ग एंड शॉर्ट है, ताकि हमें क्लियर पिक्चर जो है मिल पाए। तो आइए सबसे पहले जो हम लोग शुरू करते हैं क्लाइंट के डेटा को रीड करना है। तो बात करेंगे पहले क्लाइंट के डेटा की, तो इनके पास 76,000 जो है इंडेक्स फ्यूचर लॉन्ग है और इसके बाद 152 जो है यहाँ पे कॉल लॉन्ग है और इसके बाद 453 जो है यहाँ पे पुट जो है शॉर्ट है। सो टोटल इनका एम टू हो जाएगा। क्लाइंट के पास दोस्तों काफ़ी ह्यूज लॉन्ग पोजीशन आ रही है, 679 क्वांटिटी इनके पास लॉन्ग है, 6,79,000। अब बात करेंगे दोस्तों FII की, तो FII के पास देखिए 29,000 का ये शॉर्ट है और 37,000 का जो है ये शॉर्ट हो गया और साथ में 146 इनके पास पुट लॉन्ग है। तो टोटल इनका एम हो जाएगा 212, two lakh and twelve thousand जो है इनके पास सेल की पोजीशन है। अब बात करेंगे दोस्तों प्रो की। प्रो के पास देखिए 20,000 का ये शॉर्ट इंडेक्स फीचर और 114 का जो है ये कॉल शॉर्ट है और 265 का इनके पास पुट लॉन्ग है। तो टोटल एम हो जाएगा three lakh and twenty two thousand short sell. So again ये दोनों प्लेयर जो है शॉर्ट होल्ड कर रहे हैं, अच्छी खासी क्वांटिटी है, तीन दो पाँच फाइव लाख की टोटल क्वांटिटी और क्लाइंट अकेला सिक्स सेवेंटी नाइन की लॉन्ग क्वांटिटी होल्ड कर रहा है। हालांकि क्लाइंट के जो लॉन्ग हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, दोनों के मिला के ज़्यादा हैं, बट दोनों के शॉर्ट भी ऑलमोस्ट ठीक ठाक है, क्योंकि वन लाख का डिफरेंस है, सो आराम से टैकल किया जा सकता है। अगर कैश डेटा की बात करें तो वहाँ पे एफ I I की सेलिंग है, छोटी सी सेलिंग है लेकिन सेलिंग है। और हमारे जो डी I हैं यानी कि जो हमारे देसी प्लेयर हैं, जो फंड हाउसेस हैं, उन्होंने आज कोई खास सपोर्ट नहीं किया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो अगर उनका सपोर्ट नहीं होगा तो डेफिनेटली FII मार्केट को ड्रैग डाउन करने में जो है सक्सेस पा लेंगे। सो आइए दोस्तों हम लोग बात करते हैं इंपॉर्टेंट लेवल्स की।
अब आइए चलते हैं।
सबसे पहले Nifty का रेजिस्टेंस दोस्तों 22,250 का है, सपोर्ट 21,985 का है। 22,000 के पास जाके सेल नहीं करेंगे अगर डे इन पे मार्केट इस लेवल को ब्रेक कर रहा है या हाफ सेशन के बाद जो है ब्रेक कर रहा है। आप देख सकते हैं मार्केट ने एक काफ़ी जो है अच्छा जो है सेटअप यहाँ पे दिखाया हुआ है, जो कि ऑलमोस्ट ट्रायंगुलर फॉर्मेशन रफली और फिर इनसाइड में भी यहाँ पे एक रफली जो है पैटर्न बना हुआ है। सो ये काफ़ी जो है एक टाइट रेंज में जो है सिचुएशन यहाँ पे दिख रही है। सो हमें किस लेवल के ऊपर फोकस करना है, देखिए ओपनिंग की जो शुरुआत होगी वो थोड़े गैप डाउन के साथ हो सकती है। अगर आप डायरेक्टली 22,100 के नीचे ओपन होते हैं, यही हमारा ट्रिगर लेवल होगा, तो वहाँ से सेल ट्रिगर हो जाता है और 22,070 के नीचे आपकी सेलिंग जो है कंफर्म होती है। यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं और एसएल मेंटेन करेंगे 22,125 का। ये छोटा सा एसएल है। आज के लिए क्लियर कट लेवल था कि मार्केट में हम सेल साइड ही देखेंगे, अगेन सेम व्यू है। लेकिन अगर बाजार कहीं 2270 पे होल्ड कर रहा है, यहाँ से दिखाई दे कि नीचे की तरफ नहीं मूव कर रहा है, तो एक बार के लिए क्लोज करके वॉच कीजिएगा क्या कहना चाहता है। दोबारा भले 2265 ब्रेक करे तो आप सेल कर लो, दैट्स ओके, क्योंकि वहाँ पे ट्रैपिंग नहीं होनी चाहिए। यहाँ से अगर सेल करेंगे तो ज़्यादा जगह है नहीं, 50 से 60 पॉइंट की जो है जगह दिखती है, क्योंकि एनी how 22 के तक हमें प्रॉफिट बुक करना होगा। पॉसिबल है कि 22 के से हमें एक बाउंस देखने को मिल सकता है और कल का जो पिक्चर हमें दिखाई देगा, सुनाई देगा, समझ में आएगा, वो कम्प्लीटली मिड, मिड कैप Nifty कह रहा हूँ, finance nifty से आएगा। तो finance nifty पे कल आपकी ईगल आई होनी चाहिए। अब क्यों होनी चाहिए आप सबको पता है, उसकी एक्सपायरी है, तो जो भी चीज़ होनी है वहाँ से जो है क्लैरिटी आएगी और वहाँ पे अभी भी पोजीशन जो है स्ट्रांग बनी हुई है। सो I assume कि डेटा के अगेंस्ट में जाके बाजार जो है यहाँ से कहीं एक, एक मूव या कैसा भी मूव कहिए, एक बाउंस ना दे, इसलिए हमें थोड़ा सा अलर्ट मोड में रहना है। अब बात करेंगे बैंक Nifty की, तो बैंक Nifty का जो रेजिस्टेंस है 46,825 का है, सपोर्ट 46,000 का है। बैंक Nifty तो क्लियर जो है वीकनेस का यहाँ पे जो है इंडिकेशन दे रही है। सिर्फ मैटर यही करेगा दो बैंक एच डी एफ सी और एस बी आई के कैसे गुल खिलाते हैं। अगर ये दोनों बैंक कमज़ोर हैं तो bank Nifty definitely pressure feel करेगी। अगर इन दोनों बैंकों ने संभाला तो बैंक Nifty यहाँ से एक रिबाउंड भी कर सकती है, जो कि आपको इस बार 46,800 के ऊपर होल्ड करती हुई दिखाई देगी, क्योंकि इसी लेवल से उसने आज जो है रिजेक्शन दिया। आपने देखा होगा दोनों में कॉन्ट्रा मूव आ रही थी, मैंने अपडेट भी किया था और दोनों ने प्राइस एक्शन करके पहले ये लेवल टूटा था, आज ये लेवल टूटा। सो काफ़ी एक इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम अपर लेवल पे जाके कहीं स्टक ना हो जाएं। हालांकि ये काफ़ी अच्छा जो है कंसोलिडेशन हुआ है, तो कल अगर 46,500 के नीचे बैंक Nifty सस्टेन करना शुरू करेगी तो एक एसएल लेकर टॉप की सेलिंग बनती है, जो कि 46,535 का एसएल है। कोशिश करेंगे कि इसी एसएल के साथ जो है काम निपट जाए, इससे ज़्यादा एसएल नहीं लेंगे और रिस्क को आगे ज़्यादा नहीं लेके जाएंगे। सो 46,500 हमारे लिए मेक एंड ब्रेक लेवल है। अगर इसके नीचे हैं तो हम वीकनेस के साइड जाएंगे, 46,000 की पॉसिबिलिटी रहेगी। अगेन कोई रिबाउंड आना होगा तो 46,000 से आएगा। सो उस लेवल के ऊपर हमारी नज़र जो है बनी रहेगी। अब बात करते हैं दोस्तों finance Nifty की, जिसकी कल एक्सपायरी है। सो सारा जो दारमोदार है इसी के ऊपर है। कल इसका जो रेजिस्टेंस है 2785 का है, सपोर्ट 2525 का है। अगर ये कल यहाँ से होल्ड कर लेती है 600 का लेवल और अपर लेवल ब्रेक होते हैं तो डेफिनेटली हो सकता है कि मार्केट को एक सेंटिमेंट जो है दे दे कि हम आज जो है पॉजिटिव काम कर लेते हैं या कोई बाउंस बैक दिखाई दे। अगर मॉर्निंग सेशन में नहीं भी आता है तो सेकेंड सेशन में आपको बाउंस बैक के लिए रेडी रहना है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट इसने होल्ड किया है वो 22,600 है। अगर 22,575 ब्रेक किया तब समझिए कि ये सारी इसकी होल्डिंग जो है ख़त्म हो गई और अब यहाँ पे सेल भी बनेगा। अगर 22,575 ब्रेक नहीं कर रही है या यहाँ जाके भी रिबाउंड कर रही है तो आप यहाँ पे सेल मत कीजिएगा, लोअर लेवल पे ट्रैप हो जाएंगे। इससे इस लेवल पे सेल जो है मनाई है। यहाँ से कोशिश करेंगे कि जब ये रिबाउंड करे और 22,620 ब्रेक करने लगे तो वहाँ पे हम बाई पिक्चर लेंगे। सो इनिशियली 5 मिनट जो है देख लेंगे तो ज़्यादा बेटर होंगे, हम वहाँ पे ट्रैप नहीं होंगे। अब हम बात करते हैं दोस्तों स्टॉक सिलेक्शन की। तो पहला जो स्टॉक है सेम लिया एसबीआई, सेम कल के लेवल से, क्योंकि आज लेवल एक्टिवेट नहीं हुए हैं तो 749 के नीचे अगर कल ट्रेड लेता है तो 758 के सेल से सेल करेंगे, लेकिन लेवल वही रहेगा। अगला जो स्टॉक है दोस्तों वो है कॉनकॉर, जिसको आज हमने पुट ऑप्शन के तौर पे दिया था, काफ़ी अच्छा जो है मूव मिला। कल के लिए भी कंटिन्यू करेंगे, 978 के नीचे अगर होल्ड करता है तो 988 से हम इसको सेल कर सकते हैं। अब हम चलते हैं दोस्तों option chain data पे। हालांकि बहुत ज़्यादा इसमें डिस्कस करने के लिए नहीं है क्योंकि पोजीशन कोई खास इसमें दिख नहीं रही है। देखेंगे तो चेंज इन वाई बढ़ के आई है, बट, uh, काफ़ी कुछ जो है डेटा इसमें कुछ समझ में कह सकते हैं कि डायरेक्टली ऐसा नहीं इंडिकेशन दे रहा है कि बाज़ार बहुत वीक है या बहुत जो है तेज है। तो देखिए यहाँ पे आइटम के कॉल पे देखेंगे तो रैंडम पोजीशन कॉल के लॉन्ग कवर हुए हैं, जो भी लॉन्ग्स थे वो क्लोज हुए हैं। पुट की राइटिंग हमेशा की तरह प्रीमियम को खाने के लिए बन रही है, लेकिन अगर देखेंगे तो एल टी पी ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है, 60% 58% सब ऑलमोस्ट वाइप आउट है। सारे जो सेलर थे उन्होंने गेन यहाँ पे ले लिया है। अब हम नियरेस्ट में पोजीशन चेक करते हैं तो यहाँ पे देखिए कॉल के लॉन्ग कवर होते हुए दिखाई दिए हैं, 2850 से जो है कॉल की राइटिंग हमें दिखाई दी है। और मोस्ट ऑफ इम्पॉर्टेंट जो चीज़ हमें देखनी चाहिए कि इस साइड पुट की बाइंग है कि नहीं है, तो वो भी बाइंग दिखाई दे रही है, या तो पुट की शॉर्ट कवरिंग और या तो पुट के बाइंग और पुट के शॉर्ट कवरिंग, यही जो हमें पोजीशन में दिखाई दे रहे हैं। इसके अलावा कॉल की writing near OTM near ITM से लेके दूर के ओटीएम तक सब जगह कॉल के राइटिंग हमें दिखाई दे रही है। Total Y twenty four lakh call side and twenty lakh जो है पुट साइड है। सो फोर लाख का सिर्फ डिफरेंस है। इस डेटा को मैं बहुत ज़्यादा मानता नहीं, चार लाख वाला, वो भी जब एक्सपायरी नज़दीक हो। मैक्स जो वाई है ट्वेंटी टू टू हंड्रेड पे है। सो ये बिल्कुल एक रेजिस्टेंस की तरफ वर्क किया और बाजार यहाँ से गिरा भी है, देख सकते हैं अस्सी पॉइंट गिर चुका है। तो टू हंड्रेड जब तक क्रॉस नहीं करेगा, टू हंड्रेड के आसपास सेलिंग एरिया जो है बिल्कुल बना रहेगा। और सेम ट्वेंटी टू थाउजेंड पे अच्छा खासा वाई है वन थर्टी सिक्स, तो यहाँ से मार्केट बाउंस बैक कर सकता है। इस एक्सपायरी के पहले 22 नहीं ब्रेक होना चाहिए, अदरवाइज नी जर्क रिएक्शन देखने को मिलेगा। एनी how 22 hold है तो कोई रिस्क नहीं है। 22 अगर टूटता है और डिसेसिवली उसको होल्ड करने लगा Nifty, तो वहाँ पे एक रिएक्शन जो है आपको दिखाई दे सकता है। अब बात करेंगे दोस्तों बैंक Nifty की। लास्ट में मैं आपको एक छोटा सा क्लू दूंगा कल का बाजार किस हिसाब से बिहेव कर सकता है, सो लास्ट तक इसको देख लीजिएगा। आईटीएम पे देखिए कॉल के जो लॉन्ग्स थे वो कवर हुए हैं, पुट की राइटिंग है यहाँ पे। और यहाँ पे देखेंगे फोर्टी फोर फोर हंड्रेड से तो कॉल के long cover, long cover writing अच्छी खासी दिख रही है इसमें। पुट की बाइंग भी दिख रही है, पुट के शॉर्ट कवर हुए हैं, जो भी पुट के शॉर्ट थे सारे कवर हो चुके हैं। पुट में बाइंग हो चली है, दूर कॉल बाइंग है, सो किसी ने हैच करने के लिए बाई भी किया है। Thirty six lakh total call seller, twenty six lakh put seller. So यहाँ का डेटा जो है डेफिनेटली क्लियरिटी जो है आ रही है कि डेफिनेटली क्लियर तरीके से जो है बेरिश है, क्योंकि टेन लाख का डिफरेंस है जो कि काफ़ी अच्छा है। अगर देखेंगे तो फोर्टी सेवन थाउजेंड पे अच्छे खासे आज वाई ऐड हुआ है, टू फिफ्टी टू की जो वाई है, वहीं से बाजार जो है ऑलमोस्ट उसी के आसपास से गिरा भी है। अब जो फोर्टी सिक्स एट हंड्रेड है उसको एक रेजिस्टेंस की तरह क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि forty six five hundred six hundred में बहुत ज़्यादा वाई नहीं है, seventy nine seventy six eighty eight है। पुट साइड में देखेंगे तो फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड पे हाईएस्ट वाई है वन थर्टी सिक्स, इन दोनों के आईटीएम, इन दोनों के जो स्ट्राइक्स है forty six six hundred and seven hundred से। सो हमारी जो ईगल आई है फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड पे ही रहेगी, क्योंकि अगर आप फाइव हंड्रेड के नीचे सस्टेन होते हैं तो आप देखिए क्या होगा, यहाँ पे ज़्यादा वाई है नहीं, forty, thirty one, twenty four, thirty two, तो ये लोग रोक नहीं पाएंगे। अल्टीमेटली आपको फोर्टी सिक्स थाउजेंड आता हुआ बहुत ईजिली दिखाई देगा। सो फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड ही हमारे लिए कल के लिए की लेवल है। अगर फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड के नीचे आप सस्टेन होना शुरू कर दिए तो आप ये समझिए कि आप नीचे की तरफ स्लिप कर जाएंगे। तो बैंक Nifty के लिए फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड की लेवल है, फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर है देन कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर हम फोर्टी सिक्स थाउजेंड के करीब देखेंगे सेलिंग, फोर्टी सेवन थाउजेंड के करीब देखेंगे सेलिंग अपॉर्चुनिटी। अदरवाइज फोर्टी सिक्स फाइव hundred अगर ब्रेक हुआ तो वहां से फिर ट्रिगर हो जाएगा सेल, वहां पे आप भी सेल कर सकते हैं। तो उम्मीद करूँगा दोस्तों कि एनालिसिस कल के सेशन में आपको हेल्प करेगी। फर्स्ट टाइम आए थे लाइक एंड शेयर कीजिएगा, टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिए, at the rate Nifty I D है लाइव अपडेट के लिए, लाइव कॉल्स के लिए, और फर्स्ट टाइम आए थे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट सेशन में।